देखिए, Bihar एक ऐसा राज्य है जहां अपराधियों का हौसला इतना ज्यादा बुलंद हो चुका है कि उनको किसी बात की डर नहीं रह गई है और वो आए दिन यहाँ के अपराधी आए दिन किसी भी खास और किसी भी आम व्यक्ति को जान से मारने की धमकी देते रहते हैं। वहीं कई अपराधी बेखौफ होकर किसी को भी गोली मारकर मौत के घाट उतार देते हैं। ऐसे ही ये खबर Bihar के गया जिले से सामने आई है और खबर ये है कि नीतीश कुमार की पार्टी की एक पूर्व एमएलसी हैं जिनका नाम मनोरमा देवी है, उनको और उनके बेटे को एक पत्र के माध्यम से जान से मारने की धमकी दी गई है। आप समझिए कि यहाँ आम आदमी की बात हम क्या करेंगे जब पूर्व एमएलसी किसी भी नेता किसी भी मंत्री के परिवार वालों को जान की खतरा है। ऐसा राज्य Bihar है, वहां आम आदमी खुद को सुरक्षित महसूस कैसे कर सकता है। आपको बता दें कि जब पत्र में मनोरमा देवी ने ये पढ़ा कि उनको और उनके बेटे Rocky Yadav को जान से मारने की धमकी दी गई है, इसके बाद हड़कंप मच जाता है। कोई भी व्यक्ति मनोरमा देवी की जगह होगा वो डर जाएगा और डरकर अपने नजदीकी थाने में जाकर प्राथमिकी दर्ज कराएगा कि भाई साहब हमको एक पत्र मिला है और पत्र में हमको इस प्रकार से जान से मारने की धमकी दी गई है, मेरे जान को असुरक्षा है, मेरे जान कभी भी जा सकती है, मेरे जान को खतरा है, इसलिए आप एक प्राथमिकी दर्ज कर लीजिए। बाकी क्या है पूरी खबर आगे की वीडियो में विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे और आप देख रहे हैं Sach Talks. दरअसल गया जिले के बेलागंज विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है, जिसके पूर्व दावेदारी के लिए Rocky Yadav मैदान में उतर चुके हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि जान से मारने की धमकी के पीछे की वजह इसी को लेकर हो सकती है। जान से मारने की धमकी भरे पत्र ने होश उड़ा दिया है। मनोरमा देवी के एपी कॉलोनी स्थित आवास पर बीते 26 अगस्त को स्पीड पोस्ट के जरिए धमकी भरे पत्र मिले हैं। इसके बाद बीते बुधवार यानी कल को रामपुर थाना में अज्ञात के विरुद्ध प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है। धमकी भरे पत्र में पूर्व MLC Manoram Devi और उनके पुत्र Rocky Yadav को जान से मारने की धमकी दी गई। इसके साथ ही यह भी लिखा गया है कि बड़ा धमाका होगा, सब गतिविधियों पर नजर है। यह पत्र पटना जीपीओ से स्पीड पोस्ट किया गया। पता में राजेंद्र नगर के रहने वाले सुशील कुमार का नाम लिखा गया है। हालांकि माना जा रहा है कि ये पता गलत दिया गया होगा। उधर धमकी भरे पत्र के बाद पूर्व एमएलसी और Rocky Yadav परेशान हो चुके हैं। आपको बता दें कि उधर पूर्व MLC Manoram Devi ने अपने आवेदन में बताया है कि स्पीड पोस्ट संख्या ईएफ चार तीन एक नौ एक एक सात सात I N और ईएफ चार तीन चार एक नौ एक एक आठ पाँच I N से पत्र आया है। घर पर कर्मचारी अजय शर्मा ने इस पत्र को रिसीव किया था। उन्होंने इसके पीछे किसी गिरोह की संभावना जताई है। इस संबंध में रामपुर थानाध्यक्ष दिनेश बहादुर ने बताया कि पूर्व एमएलसी की ओर से प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। इस मामले की जांच की जा रही है।
और ये कोई पहली खबर नहीं है जो Bihar से सामने आई है। Bihar में आए दिन ऐसी खबर सामने आती रहती है जहां किसी को जान से मारने की धमकी दी जाती है तो किसी को दिन दहाड़े जान से मार दिया जाता है, किसी के घर में घुसकर चोरी कर ली जाती है तो किसी के घर में घुसकर माँ बाप के सामने बेटी को उठाने की धमकी दी जाती है और रेप करने की धमकी दी जाती है। और उसके बाद खबर आती है कि चौदह साल की लड़की का चालीस वर्षीय व्यक्ति ने रेप कर दिया और उसके बाद उसको जान से मार भी दिया। बाकी ये Bihar है, Bihar में ऐसी खबरें आना एकदम आम है, कोई आश्चर्य होने वाली बात नहीं है कि Bihar में इस तरीके की घटनाएं क्यों होती हैं। बाकी आप इस प्रकार की खबरों पर क्या कुछ राय रखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे हैं Sach Talks और मैं हूं आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।